हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी को सबसे पहले तो होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज हम जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा ही होगा, बनाने वाले हैं gunjiya. और gunjiya जो है वो होली का बहुत ही ख़ास व्यंजन है और ये कई तरह से बनाई जाती है। आज हम बनाने वाले हैं सूजी और मावे से बनी हुई gunjiya. इसको बनाना बहुत ही आसान है, बस हमें थोड़ी सी चीज़ों की क्वांटिटी का ध्यान रखना पड़ता है। हमने ये ले ली है मैदा। मैदा को मैंने दो कप लिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा घी मिला लिया है और इसे हम घी मिला के अच्छे से बाइंड कर लेंगे। मैदा के साथ हमें जो घी मिलाना होता है वो आपने जितनी भी क्वांटिटी ली है उसका एक चौथाई होना चाहिए। इसे अच्छे से आप मसल कर इसे बाइंड करके देख लेंगे। अगर ये बाइंड हो रहा है मैदा तो आपका जो मिक्सचर है वो अच्छा से बना है। मैंने इसमें घी डाला है। अगर आप रिफाइंड यूज़ कर रहे हैं तो रिफाइंड भी हम यूज़ कर सकते हैं इसमें। ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है, इसका मतलब हमारा मोयन सही पड़ा है। अब हमने इसमें यूज़ किया है थोड़ा सा गुनगुना पानी, थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी ऐड करते जाएँगे और इसे अच्छे से आटे को हम गूंथ लेंगे, डो बना लेंगे। डो जो है वो थोड़ा सख्त बनाना है, जैसे पूरी का डो हम बनाते हैं उसी तरीके से हमें इसे बनाना है, उससे भी थोड़ा सख्त बनाना है पूरी के डो से। ये हमारा डो जो है वो बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे हल्के से गीले कपड़े से ढककर इसको थोड़ी देर रख देंगे। इसको करीब आप 20 मिनट रखिएगा, ये सेट हो जाएगा आराम से। उसके बाद हम तैयार कर लेते हैं gunjiya में भरने के लिए फिलिंग। उसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहले हमने Mawa लिया है, इसे हमने अच्छे से भून लेंगे। ध्यान रहे मावे को अच्छे से आप भून लेंगे, इसका कलर चेंज होने लगेगा और खुशबू आने लगेगी आपको मावे की। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और पास में जो बेल आइकन का बटन है उसे भी ऑल कर दीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलती रहे। देखिए हमारा जो Mawa है वो तैयार हो गया है भुनकर। अब इसे हम कर लेंगे थोड़ा ठंडा और छू के देख लेंगे, क्योंकि अगर हम गरम मावे में फिलिंग सब चीज़ें मिक्स कर देंगे तो वो ख़राब हो जाएगी। अब हमने इसे ठंडा करके इसमें मिक्स किया है बूरा।
इसको आपको तीन गुना लेना है। उसके बाद हम इसमें सूजी ऐड करेंगे। तो सूजी को हमें सबसे पहले भूनना पड़ेगा। ये मैंने ले ली है करीब पचास ग्राम सूजी मैंने ली है। अगर आपको उसमें से ज़्यादा लग रही है तो हम पहले मिक्स करके देखेंगे। आप निकाल देना थोड़ी सी, थोड़ी थोड़ी करके ही मिक्स करना। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा। और मुझे भी ज़रूर बताइएगा कि आपने और किस किस तरह की gunjiya बनाई है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। हम सूजी को अच्छे से चला के भून लेंगे। और इसका कलर जब गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, it means ये भुन चुकी है पूरी। उसके बाद जब ये भुन जाए, देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक ये ठंडा होती है तब तक हम ड्राई फ्रूट्स देख लेते हैं जो हमें मिक्स करने हैं। ये मैंने लिए हैं पिस्ता, किशमिश, काजू, बादाम, थोड़े से खरबूजे के बीज, चिरौंजी और थोड़ी सी इलायची और घी लिया है। इन्हें हम थोड़ा सा जो रोस्ट करने वाले हैं उन्हें हम रोस्ट कर लेंगे। चिरौंजी ये चटकने लगती है, इसको जब आप भूनेंगे उसके बाद तिल, तिल भी बहुत दूर तक चटकते हैं, इसलिए इसको थोड़ा कढ़ाई को गरम करके और फ्लेम को ऑफ कर दीजिएगा, ये अपने आप भुन जाएंगे, नहीं तो ये दूर तक चटकते हैं। और फिर उसके बाद हमने ले लिए सारे ड्राई फ्रूट्स, मैंने उन्हें मिक्स करके एक ही साथ सबको भून लिया है। अब इसके बाद इन्हें भी सबको हम ठंडा कर लेंगे निकाल कर और इन्हें हम उसके बाद पीस लेंगे। थोड़ा सा दरदरा पीसना है। उसके बाद हम सूजी मिक्स करेंगे, जो हमने बूरा और Mawa मिक्स करके रखा था उसमें हम सूजी मिक्स कर लेंगे। और जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीसे हैं वो भी मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम मैदा हमारी सेट हो गई है, हम एक लोई बनाएंगे और उसकी चपाती बेल लेंगे, जैसे हम पूरी बनाते हैं। इसको थोड़ा पतला बेलना है आपको और पूरी से भी ज़्यादा पतला बेलना है। और अब हम इसमें भरेंगे स्टफिंग। मैंने सांचा ले लिया है और इसे सांचे के ऊपर रखा है। उसके बाद हम इसमें फिल कर लेंगे हमारी स्टफिंग जो हमने बनाई है।
अच्छे से स्टफिंग फिल करनी है, बहुत ज़्यादा भी नहीं भरना है। इसके बाद अगर आप चाहें साइडों में कुछ लगाने के लिए, मैंने नहीं लगाया है। अगर आपकी मैदा जो है वो अच्छे से सेट हुई हुई है तो आपको कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज़ आप कॉर्न स्टार्च ले सकते हैं और कॉर्न स्टार्च में थोड़ा सा रिफाइंड मिक्स करके वो किनारों पे लगाइएगा, उससे बिल्कुल ये खुलेगी नहीं। देखिए कितनी सुंदर gunjiya बनकर तैयार हो गई है। इसी तरीके से हम अपनी सभी gunjiya को बना लेंगे। कोशिश कीजिए थोड़ी-थोड़ी बना के और उन्हें तलते रहें, एक साथ बना के ना रखें, नहीं तो ये जो है वो सूख जाती है मैदा और gunjiya खुलनी शुरू हो जाती है जब हम ऑयल में इसे फ्राई करते हैं। अब हमने ऑयल कर लिया है गरम और उसके बाद हम इन्हें सबको तल लेंगे। तो देखिए gunjiya बनाना कितना ही आसान है और मेरी इस वीडियो की तरह आप ज़रूर इस रेसिपी की तरह बनाकर देखिएगा gunjiya को। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खेलते रहिए होली। कलरों का त्यौहार है, बहुत ही सुंदर त्यौहार है। Thanks for watching my video. मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।